दोस्तों, अगर आप 2021 के बोर्ड परीक्षा में शामिल होने जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा जब Board Exam में आप कॉपी लिखकर आ जाओगे तो जो आपकी Examiner कॉपी चेक करेगा वो कैसे आपको Full Marks देगा, किस तरीके से आप बोर्ड परीक्षा में लिखोगे और क्या है ये तीन गलती आपको नहीं करना है जो आज के इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। अगर आप 2021 में कक्षा 10वीं 12वीं के छात्र हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हो तो आपको हर सब्जेक्ट में 10 से 15 नंबर का फायदा होने वाला है, यानी टोटल आपको 50 नंबर का इस वीडियो से फायदा होने वाला है। और इस वीडियो में आपको मैं जो पॉइंट बताऊंगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपकी राइटिंग खराब है, अगर आप सोच रहे हो कि आप राइटिंग की वजह से आपके मार्क्स कट जाएंगे, या फिर Board Exam में जब आपको कॉपी मिले एग्जाम हॉल में तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको कोई प्रश्न Board Exam में नहीं आ रहा है या आधा आ रहा है तो आप कैसे उसका एग्जाम हॉल में आंसर लिखोगे। और अगर आप सोच रहे हो ज़्यादा पेज लिखने से ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो, जिससे आपको ऐसी वीडियोस डेली देखने को मिल सके। सबसे पहले जब Board Exam में आपको कॉपी मिलती है तो पहला काम आपको करना है, आपको अपना रोल नंबर एडमिट कार्ड से देखकर सही सही भरना है, आपको अपना सब्जेक्ट सही सही भरना है, आपको पेपर कोड सही भरना है, क्योंकि सपोज करो आपका पेपर कोड थ्री एक्स सात सौ दो है, ठीक है, लेकिन आपने पेपर कोड गलत भरा है तो जो Examiner आपकी कॉपी चेक करेगा तो वो क्वेश्चन उल्टा नीचे रहेगा, ऊपर नीचे रहेगा और वहां पर आपके नंबर कट जाएंगे। तो आपको पेपर कोड सही भरना है और आपको जो सिग्नेचर होता है वो आपको करके आना है, ताकि आपके पास प्रूफ रहे कि आप एग्जाम में अटेंड हुए थे, ठीक है। पहला काम आपको सबसे ये करना है। सेकंड जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर गलती करते हैं, पेपर की शुरुआत कैसे करें। जब आपके हाथ में कॉपी भी आ जाए और पेपर आ जाए तो आपको कैसे शुरुआत करना है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट सीरियल नंबर से शुरू करते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 करते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। ऐसा कहीं पेपर में नहीं लिखा है कि आपको सीरियल वाइज करना है, ठीक है। सबसे पहला काम आपको करना है, जो प्रश्न आपको आ रहा है सबसे पहले, जो जिसका आंसर आपको सही सही आ रहा है, सबसे पहले उसे अच्छी राइटिंग में लिखना और बिना कटपिट किए, क्योंकि first impression is the last impression. जब आपका फ्रंट पेज सबसे अच्छा रहेगा और जो आपने क्वेश्चन लिखा है उसमें Examiner को कहीं गलती नहीं मिलेगा, तो Examiner को लगेगा ये बच्चा एकदम मन लगाकर पढ़ाई किया है साल भर, इसीलिए इसने कोई भी मिस्टेक नहीं किया है, तो वो आपको यहाँ पर Full Marks देगा। तो सबसे पहला काम, जो प्रश्न आपको एग्जाम में आ रहा है पेपर में पहले अच्छे से पढ़ लो 15 मिनट, जो प्रश्न सबसे पहले आ रहा है उसे टिक कर लो। और सबसे पहले क्वेश्चन नंबर क्या करना है, जो प्रश्न आ रहा है, ठीक है। सपोज करो आप इंग्लिश का पेपर दे रहे हो तो सबसे पहले आप देख लो सेक्शन ए का क्वेश्चन आपको आ रहा है कि सेक्शन बी का, ठीक है। तो सेक्शन ए का आ रहा है तो सेक्शन ए मेंशन करोगे। अब क्वेश्चन नंबर 3 कर रहे हो तो 3 में भी ए बी सी पार्ट हो सकता है, तो जो पार्ट कर रहे हो वो मेंशन रहे, ठीक है, ताकि Examiner जैसे ही खोले पेपर में मिला है कि क्या क्वेश्चन था और आपने क्या आंसर दिया, उसे कहीं आपके लिए एक्स्ट्रा वर्क ना करना पड़े, तब वो आपको Full Marks देगा, ठीक है।
दो पॉइंट क्लियर हुआ। तीसरा, अगर आपको बोर्ड एग्जाम में कोई प्रश्न आधा आ रहा है, ठीक है, तो आप सोचोगे क्या उसे मैं छोड़ दूं, तो ये गलती आपको बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में स्टेप मार्किंग होती है, ठीक है। मैं आपको एक एग्जाम्पल के तहत समझाता हूँ। जब बोर्ड एग्जाम में आप कॉपी लिख कर आ जाते हो तो Examiner को एक आंसर की दी जाती है, ठीक है, उसी के उस पर एक स्टेप मार्किंग रहता है कि कौन से प्रश्न कितने अंक या कौन से स्टेप पे कितने मार्क्स देने हैं, तो Examiner उसी के हिसाब से आपकी कॉपी चेक करता है, ठीक है। सपोज करो मैथ का कोई क्वेश्चन है, उसमें लॉन्ग क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन में चार स्टेप है, आठ नंबर का क्वेश्चन है, आपको चार स्टेप में करना है, तो हर स्टेप से दो नंबर है, तो दो स्टेप अगर आपने सही किया है तो आपको चार नंबर मिलेंगे। भले ही आपका जो लास्ट आंसर हो वो गलत हो, लेकिन अगर आपने दो स्टेप सही किया है तो आपको नंबर मिलेंगे। सेम काम आपके इसी तरीके से सभी सब्जेक्ट में होंगे। तो अगर आपको बोर्ड एग्जाम में कोई भी प्रश्न आधा या कोई डेफिनेशन आता है तो आप उसे जरूर लिखें, ठीक है। आप जितना क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है उन सभी को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें, ताकि आपको हर प्रश्न से एक दो मार्क्स मिलते चले, ताकि आपका टोटल स्कोर बढ़ता रहे, ठीक है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, काफ़ी स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर बोर्ड एग्जाम में क्या ज़्यादा पेज लिखने से ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं, तो मैं आपको बता दूं क्वालिटी मैटर करता है, क्वांटिटी नहीं, ठीक है। जब से कि अगर आपके बोर्ड एग्जाम में होता है वर्ड लिमिट, ठीक है, पहले ही मेंशन कर दिया जाता है कि आपको इस प्रश्नों का जवाब 30 वर्ड में देना है, 50 वर्ड में देना है या ऐसे को 200 वर्ड में देना है। ये इसलिए कि आप जो लिखो टू द पॉइंट लिखो, एकदम सटीक आंसर लिखो, ठीक है। प्रश्न में जो पूछा जा रहा है सिर्फ वही आप आंसर दो, ये नहीं कि पूरा घुमा फिरा के आपसे पूरा जो नहीं पूछ रहा है वो भी बता दो। आपको आंसर एकदम सटीक लिखना है, जितने वर्ड में बोले उतने वर्ड में लिखना है, और जितना कम पेज यूज करोगे लेकिन आंसर आपका सही रहेगा तो भी आपको Full Marks मिलेगा, क्योंकि क्वालिटी मैटर करता है, क्वांटिटी नहीं मैटर करता है। ये मैं आपको बात को एकदम क्लियर बता दे रहा हूँ, ठीक है। अगर आपकी राइटिंग खराब भी है तो मैं आपको बता दूं, अगर आपकी राइटिंग रीडेबल है, रीडेबल कहने का मतलब है Examiner या कोई भी उसे पढ़ सकता है, तो आपके नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। ये बात ध्यान में रखो। इसलिए अभी आपके पास टाइम है तो आप अपनी राइटिंग पर थोड़ा सा वर्क कर सकते हो, ठीक है। काफ़ी बच्चे ये भी बोल रहे थे कि सर कॉपी में पैसा रखने से या इमोशनल बातें लिखने से Examiner हमें पास कर सकते हैं, तो Examiner के हाथ में ऐसा कोई पावर नहीं होता है कि वो अपने पास से आपको मार्क्स दे सके, ठीक है। वो जितने नंबर देंगे जितना आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट किए रहोगे और जितना आंसर आप लिखे रहोगे, ठीक है। तो अगर आप सोच रहे हो कि पैसा रखकर पास हो जाओगे या फिर आप कुछ इमोशनल बातें लिखने से पास हो जाओगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जितने नंबर और जितने क्वेश्चन आप अटेम्प्ट किए रहोगे उसी का मार्क्स सिर्फ आपको मिलेगा, ठीक है। अगर आप 2021 के बोर्ड एग्जाम में पेपर देने जा रहे हो तो मैं आपको पांच पॉइंट बताने जा रहा हूँ। जितना भी टाइम आपके पास बचा है उसमें अपना अपना हंड्रेड परसेंट दो। जो ज़्यादा मार्क्स के चैप्टर सबसे पहले उन्हें तैयार करो ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर स्कोर कर सको, और जो इजी लेसन है उन्हें पहले तैयार करो क्योंकि उन्हें तैयार करने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है।
सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, इस बार आपका सिलेबस कोरोना की वजह से चेंज हुआ है, तो जो लेटेस्ट सिलेबस जो चैप्टर आ रहा है सिर्फ उन्हीं को पढ़ो, ऐसा ना हो कि जो चैप्टर आ ही नहीं रहा है आप उसी को बहुत अच्छे से तैयार करो, ठीक है। तो ये मिस्टेक आपको नहीं करना है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, आपको सभी विषय को तैयार करना है। जितना आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो को इंपॉर्टेंट दे रहे हो, उतना ही आपको इंग्लिश, हिंदी को भी इंपॉर्टेंट देना है, क्योंकि ये भी आपके सौ सौ मार्क्स के हैं और ये आपके परसेंटेज बढ़ाएंगे, ठीक है। तो सभी विषयों को तैयार करना है। हर लेसन के बारे में कुछ पॉइंट आपको याद कर लेना है ताकि आप आंसर को बनाकर भी लिख सको, ठीक है। और लास्ट तीन साल का पेपर आप जरूर तैयार करो ताकि आपको पता चले क्या पेपर पैटर्न आता है, कितने हार्ड या कितने इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और इन क्वेश्चन को आप सॉल्व करोगे तो आपको पता चलेगा कि आप तीन घंटे में पूरे पेपर को कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो तो आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। Shubham CLASSES app पर जो आपको notes, important question, last year paper और आप कम समय में कैसे तैयारी करें, ये स्ट्रेटजी और प्लान जो पाँच सौ निन्यानवे था उसकी फीस सिर्फ अभी दो सौ निन्यानवे रुपये हो गई है, ओनली सौ स्टूडेंट के लिए। तो आप Shubham CLASSES app डाउनलोड करके यहाँ से अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। इस ऐप से ऑलरेडी एक लाख स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप एप्लीकेशन से पेमेंट करके डायरेक्ट जुड़ोगे तो वहाँ पर आपको तुरंत सब कुछ मिल जाएगा। अगर आप एप्लीकेशन से पेमेंट नहीं कर पा रहे हो तो आप सत्तर चौरासी इक्यासी सात जीरो जीरो नौ या फिर nine six eight two seven double zero nine eight seven पर व्हाट्सअप कर सकते हो कि सर हमें आपके बैच में जुड़ना है, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद है प्लीज़ वीडियो को लाइक करो। अगर मेरी पॉइंट आपको समझ में आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।